Welcome to ZECK switch. Hello friends, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि स्मार्ट लाइफ एप्लीकेशन में दिया गया SCHEDULE फंक्शन का इस्तेमाल करके अपने स्मार्ट टच डिवाइस को कैसे ऑपरेट करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने स्मार्ट टच डिवाइस को स्मार्ट लाइफ एप्लीकेशन से लिंक कर दीजिए। उसके बाद स्मार्ट लाइफ एप्लीकेशन ओपन करने के उसके बाद आप आप स्मार्ट लाइफ में दिए गए पर्टिकुलर स्मार्ट टच डिवाइस को सिलेक्ट कीजिए। मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ बेडरूम स्विच। बेडरूम स्विच को ओपन करने के बाद नीचे की तरफ आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, all on, timer, settings and all off. उनमें से आप टाइमर ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद उसमें से पर्टिकुलर एक स्विच को सिलेक्ट कीजिए जिसमें आपको टाइमर सेट करना है। तो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ स्विच वन। इतना करते ही एक न्यू पेज ओपन होगा। वहाँ पे आपको पांच ऑप्शन दिखाई देंगे, countdown, schedule, circulate, random and etching. उसमें से आप SCHEDULE ऑप्शन को सिलेक्ट करके एड SCHEDULE कीजिए। SCHEDULE ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद एड SCHEDULE करते ही आपको वहाँ पे time, day and switch on off option दिखाई देंगे। तो सबसे पहले मैं उसमें टाइम सेट कर, आ, करना होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं से मैं यहाँ पे एक एक मिनट का SCHEDULE सेट करूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे टाइम सेट कर रहा हूँ थ्री पी एम करने का। अभी दोपहर का टाइम है तो हम पी एम करेंगे। यहाँ पे तीन बज के बीस मिनट का मैं टाइमर सेट कर रहा हूँ। फिर आप कौन से वीक में कौन से डे को ये ये SCHEDULE फॉलो करना चाहते हो उसे सिलेक्ट कीजिए। तो आज थर्सडे है तो मैं थर्सडे को सिलेक्ट करता हूँ। और उसके बाद पहले मैं स्विच ऑन ऑन या ऑफ में से ऑन को सिलेक्ट करके कंफर्म करता हूँ और अंत में मैं यहाँ पे सेव करूँगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि तीन बीस का टाइम सेट हो गया है। तो उसके बाद मैं एक नया SCHEDULE ऐड करूँगा। उसमें मैं तीन बज के इक्कीस मिनट को ये पर्टिकुलर स्विच को ऑफ करवाऊंगा, स्विच वन को। तो इसके लिए मैंने टाइम सेट कर दिया। आज थर्सडे तो मैं थर्सडे सिलेक्ट करके स्विच ऑन की जगह पे मैं ऑफ सिलेक्ट करके कंफर्म करता हूँ और फिर सेव। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने सारे अपने SCHEDULE सेट कर दिए है। कि यहाँ पे मैंने अपना टाइमर सेट कर दिया है और अभी मेरी घड़ी में तीन बज के उन्नीस मिनट हुई है। तो जैसे ही तीन बज के बीस मिनट होगा तो अपने आप स्विच वन ऑन हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि तीन बज के बीस मिनट पे यहाँ पे स्विच ऑन हो गई है और अभी मैं एक मिनट का टाइमर सेट किया हुआ है तो वो काउंटडाउन हो रहा है। जिसे ही एक मिनट होगी तो यहाँ पे स्विच वन ऑफ होके स्विच टू और थ्री ऑन हो जाएगी। यहाँ पे दूसरी और तीसरी स्विच ऑन हो गई है और पहली ऑफ हो गई है। सेम इसी तरीके से जब दूसरी और तीसरी स्विच ऑफ होगी एक मिनट के बाद तभी चौथी स्विच ऑन हो जाएगी।
तो आप देख सकते हैं कि दूसरी और तीसरी स्विच ऑफ हो गई है और चौथी ऑन हो गई है। इसी तरह से ये स्विच एक मिनट के बाद अपने आप ऑफ हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस टाइमर फंक्शन का इस्तेमाल करके आप अपने इलेक्ट्रिसिटी भी सेव कर सकते हो और आप अपने SCHEDULE के हिसाब से अपने स्मार्ट टच डिवाइसेस को ऑन और ऑफ करवा सकते हो। Thank you.